गीता घर से पहाड की ओर दुकान तक जाने के लिए 8 मील प्रतिघंटे की रफ्तार से 45 मिनट में यात्रा पूरी करती है और फिर वो घर वापस जाने के लिए समान दूरी को 24 मील प्रतिघंटे की रफ्तार से पूरी करती है तो यहां हमें उसकी घर से दुकान तक जाने और वापस आने की पूरी यात्रा की ओसत रफ्तार यानि एवरेज स्पीड पता करनी है चलिए अब हम उसकी पूरी यात्रा की ओसत रफ्तार निकालते हैं यहां औसत रफ्तार तै की गई कुल दूरी बटा कुल समय के बराबर होगी आईए देखते हैं कि कुल दूरी क्या होगी जैसा कि हम जानते हैं कि घर से दुकान तक जाने और वापस आने की दूरी समान है इसलिए हम कह सकते हैं कि कुल दूरी घर से दुकान तक की दूरी के दो गुनी है मतलब की दो गुना घर से दुकान तक की दूरी अब हम कुल समय पता करते हैं यहां यह घर से दुकान तक जाने का समय जमा दुकान से वापस आने का समय है अब हम जानते हैं कि घर से दुकान तक की दूरी और दुकान से वापस आने की दूरी समान है इसलिए मैंने इसे कुल दूरी कहा है जो घर से दुकान तक की दूरी की दोगुनी है यहां हमारे पास अलग-अलग समय है मतलब कि घर से दुकान तक का समय और दुकान से वापस घर आने का समय दोनों अलग है आये देखते हैं कि ये हमें कैसे पता है वो अलग-अलग रफतार से चली मतलब कि उसकी दुकान जाने की रफतार वापस आने की रफतार से कम थी इसलिए उसने वापस घर आने से ज़्यादा समय जाने में लिया होगा तो हम इसे किस तरह कर सकते हैं? हम यह जानते हैं कि दुकान तक की दूरी कैसे निकालते हैं यहां घर से दुकान तक की कितनी दूरी है ऐसी कोई जानकारी यहां नहीं दी गई है लेकिन यहां पहले वाक्य में उपर बताया गया है कि गीता घर से पहाड की ओर दुकान तक जाने में आठ मील प्रति घंटे की रफ्तार से 45 मिनट लेती है हमें यहां समय और रफ्तार दी गई है इसलिए हम आसानी से दूरी निकाल सकते हैं आएए इसे यहां बगल में लेखते हैं हम यहां आसानी से दूरी पता कर सकते हैं घर से दुकान तक की दूरी बराबर सबसे पहले यह सुनिश्चित कर लेते हैं कि यहां इकाई क्या-क्या है यहां समय मिनट में है और रफतार आठ मील प्रती घंटे है इसलिए पहले यहां समय को घंटे में बदलते हैं यहां 45 मिनट को घंटे में करने के लिए दिमाग मही सरल करते हैं मतलब कि 45 को 60 से भाग करते हैं जिससे यह 45 बटा 60 हो जाता है और इसे छोटा करने के लिए दोनों को पंदरह से भाग देते हैं, तो यहां 3 बटा 4 बचता है, इसलिए यहां यह 3 बटा 4, अब हम इसमें घर से दुकान तक जाने की औसत रफतार, जो की 8 मील प्रतिगंटा है, से गुणा करते हैं, तो घर से दुकान तक की दूरी कितनी है? अब यहां हमारे पास 3 बटा 4 गुणा 8 है, या हम इसे ऐसे भी कह सकते हैं कि 3 बटा 4 गुणा 8 बटा 1 है, जो की 24 बटा 4 होगा, तो यहां यह 24 बटा 4 है, जो की 6 के बराबर होगा, अब अगर 1 यानि यूनिट को देखते हैं, तो हमारे पास सिर्फ मील बचा हुआ है, इसल आईए अब देखते हैं कि दुकान तक जाने में लगा समय क्या है यहां हमें पहले से बताया गया है कि यह 45 मिनट है अब मैं सभी समय को घंटे में रखता हूँ क्योंकि मुझे औसत रफतार घंटे में निकालनी है इसलिए दुकान तक जाने में लगा समय तीन बटा चार घंटे है और अब देखते हैं कि दुकान से वापस आने में कितना समय लगेगा हमें उसकी वापस आने की रफतार पता है जो की यहां प्रश्ण में दी गई है हमें ये पहले से दुकान तक आने और जाने की दूरी पता है ये दोनों दूरी समान है और 6 मील के बराबर है अब हम 6 मील को वापस आने की रफतार मतलब 24 मील प्रति घंटे से भाग करते हैं तो हमें 1 बटा 4 मिलता है यहां इनको हल करने पर मील से मील आपस में रद्ध हो जाता है और यहां 1 बटा 4 घंटे बचता है इसलिए उसे घर वापस आने में लगा समय एक बटा 4 घंटे है इनहें समझाने के लिए मैं सभी समय को हरे रंग से लिख रहा हूँ ये एक बटा 4 घंटे हैं वो दुकान तक धीमी रफ्तार से गई थी, इसलिए उसे दुकान तक जाने में तीन बटा चार घंटे लगते हैं, और जब कि वापस आने में केवल एक बटा चार घंटे लगते हैं, तो अब हम उसकी पूरी आत्रा की ओसत रफ्तार निकालने के लिए तैयार हैं। उसकी पूरी आत्रा की ओसत रफ्तार बराबर बारह मील भाग कुल समय होगा, यहां कुल समय तीन बटा चार घंटे जमा एक बटा चार घंटे बराबर एक घंटा है। अब हमें यहां यह करना है कि हम अपने आधार भूत चीजों को देखते हैं, जैसे कि कुल दूरी और कुल समय, यहां पर यह पहले वाके से हमें कुल दूरी का आधा मिलता है, यह कह सकते हैं कि दुकान तक जाने की दूरी मिलती है। समय निकाल सकते हैं। इस तरह हमें कुल दूरी भाग कुल समय मिलता है, जो की बारह मिल प्रति घंटे है। सकते हैं।